महोदे यद्यव योजना के अंतिम रूप पर यह आपचारिक बहंस आज हो रही है हमने योजना के प्रारूप के बारे में काफी ब्योरेवार विचार किया था एक माननी सदस्य ने कहा है कि योजना से ऐसा नहीं लगता कि कारे को निप्टाने में तत परता जरूरी है मैं समस्ती हूँ कि योजना के प्रारूप और उसके अंतिम रूप में यही अंतर है अंतिम रूप में हमने ततका लिखता पर जोद दिया है जिसका प्रमार यहा है कि उसमें आज की प्रमुक समस्याओं की पैचान की गई है जैसे बेरोजगारी या छेतरी असंतुरन अथवा अन ऐसी बातें इन में से कुछ समस्याओं के समाधान में कोई देरी नहीं होनी चाहिए और उन्हें ततकाल द्रह निश्चे के साथ हल किया जाना चाहिए लेकिन कुछ परस्थितियां ऐसी होती हैं जिन में हमें काम करना होता है कुछ मामूली तरीके हुआ करते हैं इन में से एत है लोकतंत्री परक्रिया बहुत से लोग चाहती हैं कि हम कई काम एक साथ करें और इन में से कुछ के बारे में हम सहमत भी हैं कि वे सही काम हैं लेकिन हम लोकतंत्री परक्रिया के प्रतिवचन बद्द हैं हम जनता की राय से काम करने के लिए प्रतिवद्द हैं हम अधिकाधिक जन्ता और पार्टियों को अपने साथ लेकर आगे बढ़ना है मैं समझती हूँ कि अगर इससे हमारी गती कुछ धीमी भी रहती है तो भी हमारी प्रक्रिया को बल मिलता है और हम जो भी काम हाथ में लेते हैं उसी बल मिलता है दूसरा तरीका मिस्वित अर्थ व्यवस्था का है जिससे सायद कुछ सहमत नहीं है लेकिन जिसे हमने अपने लिए निरधारित किया है ऐसी अर्थ व्यवस्था की अनेक तुटियां भी होती है लेकिन हमारे देश में आज जो परिस्ति है उसमें हमारी सरकार हमारे पूरवर्तियों ने और आज के सहयोगियों ने यह महसूस किया है कि हमें इस तरीके को अपना कर चलना चाहिए मिश्रित अर्थ व्यवस्था का अर्थ मेरी समझ में यह नहीं है कि कुछ सम्रिध परिवारों को इसका लाभ मिलता रहे क्रसिया लगो उद्योग जैसे अनेक छेत्र कमजोर वर्वों के लाभ के लिए निजी छेत्र में रखे गए है और हमारी मिश्रित अर्थ व्यवस्था के अंतरगत अपने लिए लोगों को अनेक कारिकरम अपने हाथ में लेने के अलामा उनमें अपने लिए काम करना चाहिए मुझे मानूम है कि स्वाधेंता के तुरंत बाद जो इस्ति उत्पन होई थी उसका कुछ परिवारों गुरुपों ब्योसाइक घरानों ने निजी स्वार्थ के लिए लाभ उठाया और हमारी कोशिस है कि हम एकादिकार की ऐसी परिवित्त का उनमूलन कैसे करें हमारी जो परसितियां हैं उनमें ये तो संभव नहीं है कि जो कुछ हो रहा है उसे एकाएक रोप दिया जाए